कि ये द, द, दस का आंकड़ा पार नहीं कर पाएगी बीजेपी, लेकिन ये सरकार बनाना नहीं चाहती। ये सरकार इधर उधर घुमा के उनको घुमाना चाह रही है, झूठे जुमले छोड़ती है। इसी तरह से आज दो लाख सरकारी पद खाली पड़े हैं, लेकिन ये भरना नहीं चाहते। एक एच के आर एन बना दिया इन्होंने, जो डिप्लॉयमेंट पॉलिसी दो हज़ार बाईस का वो है। ये नायब सैनी जुम्मा जुम्मा तीन महीने पहले आए हैं। साढ़े नौ पौने दस साल जो है खट्टर साहब ने हरियाणा के हर वर्ग को एक तरह से जिस तरह से कुठाराघात करना होता है वो किया है।
में आप सबका स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर धरनी। इस वक्त हम चंडीगढ़ के अंदर भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो नेता प्रतिपक्ष है उनकी कोठी पर मौजूद है। पूर्व मुख्यमंत्री तथा नेता प्रतिपक्ष चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के कार्यकाल में मीडिया एडवाइज़र रहे Keval Dhingra हमारे साथ हैं, बातचीत करेंगे। ढींगरा साहब, अब चुनावों की तिथि डिक्लेयर हो चुकी है, एक अक्टूबर को चुनाव, चार अक्टूबर को परिणाम। Congress को क्या लगता है कितनी सीटें आनी चाहिए?
देखिए, आज की जो स्थिति है, अगर हुड्डा साहब का दस साल का कार्यकाल देखें और भाजपा का जो अभी ये कुशासन देखें इनका, तो आप ये देखें कि जो फाइट है वो सीधी Congress और बीजेपी के बीच में है। और ये जो है करीबन मुझे ऐसा लगता है कि ये द, द, दस का आंकड़ा पार नहीं कर पाएगी बीजेपी, क्योंकि नब्बे सीटें हैं। इन्होंने जो हालात किए हरियाणा के, आप ये देखिए दस साल जो है हर वर्ग को प्रताड़ित किया है, चाहे वो किसान हो, कर्मचारी हो, निम्न वर्ग के बिजनेसमैन हो, या आप ये लगाए मजदूर हो, अदर अदर्स जो लोग काम करने वाले हों, कामगार हो, सभी को तंग करने का इस सरकार ने काम किया है। और आपको ये जानकर देखें, करीबन एक साल तक जो किसानों को सड़कों पे रखा इन्होंने, और साढ़े सात सौ किसान शहीद हो गया, उसमें इनको कोई फर्क नहीं पड़ा। आज भी किसान सड़कों पर बैठा है, वो अपनी मांग करता है कि उनको एमएसपी का गारंटी कानून की मांग कर रहा है, लेकिन ये सरकार बनाना नहीं चाहती। ये सरकार इधर उधर घुमा के उनको घुमाना चाह रही है, झूठे जुमले छोड़ती है। इसी तरह से आज दो लाख सरकारी पद खाली पड़े हैं, लेकिन ये भरना नहीं चाहते। एक एच के आर एन बना दिया इन्होंने, जो डिप्लॉयमेंट पॉलिसी दो हज़ार बाईस का वो है, उसमें आप एक जो लोगों को ठगने का काम कर रहे हो, लोगों को दिहाड़ीदार मजदूर बना रहे हो, जिनको जॉब चाहिए, जॉब सीखकर दिहाड़ीदार मजदूर बनाया जा रहा है। इस इससे लोग त्रस्त है। और इसी तरह से छोटे छोटे बिजनेसमैन आज क्राइम, फिरौतियां मांगी जा रही हैं, गोलियां चल रही हैं, और जिस जितनी फिरौतियां लोग मांग रहे हैं वो वो भी जो कर, मतलब लॉ एंड ऑर्डर है वो बिल्कुल हरियाणा के अंदर फेलियर है। और इस तरीके से आज लोग इतने परेशान हैं इनसे। अब जैसे ही चुनाव की तिथि, लोग इस चीज़ की वेट कर रहे थे, और आज जो तिथि, आज जो कोड ऑफ कंडक्ट लगा है, इस पे लोग आज इस बात से खुश हैं कि ये सरकार सत्ता से गई और Congress की सरकार सत्ता में आई।
तो Congress सत्ता में आती है तो चेहरा कौन होगा मुख्यमंत्री का?
देखिए, जो एमएलए जीत करके आएंगे और हाई कमान के साथ बैठ करके जो बातचीत होगी, हाई कमान इस बारे में, और जो एमएलए जीतते हैं वो अपना नेता चुनते हैं, उसके तहत जो है मुख्यमंत्री का फैसला होता है और वो होगा। जिस तरह से आप देखिए 10 साल हुड्डा साहब का राज रहा, वो आज सीएलपी लीडर हैं, उदय भान जी Congress प्रेसिडेंट हैं, बहुत ही अच्छा सिस्टम उन्होंने अपने टाइम के अंदर दिया था। आज भी वो सीएलपी नेता हैं, वो अपना काम सुचारू रूप से करते हैं। तो बाकी तो चुनाव एमएलए जो होते हैं वो अपना चुनाव करते हैं और जिस तरह से होगा वो, वो आगे हाईकमान फैसला करेगी कौन मुख्यमंत्री होगा।
आज मुख्यमंत्री ने यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी सुबह हरियाणा निवास में, तेरह चौदह Congress से सवाल पूछे थे, भ्रष्टाचार के खुले आरोप लगाए थे, कहा कि Congress का मुंह भ्रष्टाचार से सना हुआ है और खून निकलता है उससे।
देखिए, ये नायब सैनी जुम्मा जुम्मा 3 महीने पहले आए हैं, साढ़े नौ पौने दस साल जो है खट्टर साहब ने हरियाणा के हर वर्ग को एक तरह से जिस तरह से कुठाराघात करना होता है वो किया है। आप ये देखें, कोई अगर नौकरी मांगने लेडी चली गई और इन्होंने कहा कि आपको चांद पे भेज देंगे, अब वो कहाँ है? ये Congress पे सवाल करने वाले लोग, हमारी करीबन 1.5 लाख नौकरी सरकारी दी थी हमने, इन्होंने एच के आर एन की बीस तीस हजार लोग, चालीस हजार लोग लगा के वो एक नौकरी नहीं दी, वो, वो एक तरह से उनको दिहाड़ी देने का काम कर रहे हैं। तो लोग आजकल दिहाड़ी के साथ अपना गुजारा नहीं कर सकते। आ, आज उनको नौकरी चाहिए, नौकरी से क्योंकि महंगाई इतनी बढ़ चुकी है कि वो अपना घर का राशन नहीं ला पा रहे, तो उनको सुचारू रूप से करने के लिए उनको मुख्य धारा में लेकर उनको सरकारी नौकरी देने का काम जो है Congress की सरकार करेगी।
ढींगरा साहब, Congress किन मुद्दों पर जनता के बीच जाने वाली है, क्या एजेंडा Congress का है?
देखिए, जिस तरह से Congress के कई वायदे हैं, 5-7 वायदे तो हैं और एक अपना मैनिफेस्टो लेकर भी आएगी। जो हमने वायदे किए हैं, जैसे हरियाणा के अंदर 500 रुपये का सिलेंडर मिलेगा, एक हमारी जो महिलाएं हैं, बहनें हैं, उनको एकदम से फौरी राहत दें कि 950 का सिलेंडर 500 रुपये का हो। दूसरी बात ये रखी है हमने कि 6000 रुपये बुजुर्ग पेंशन हम करने जा रहे हैं, जिससे आम बुजुर्गों का जो हमारे, अम, अ, शक्ति है, बुजुर्ग शक्ति है, उनको फ़ायदा मिले। तीसरी बात यह है कि हम जो है 300 यूनिट बिजली जो है हर आदमी को इस, इसमें जो जिन जो गरीब है उनको फ्री देने का काम करेंगे। इसी तरीके से हमने जो ये कहा है कि हम ओपीएस जो है उनके लिए, भाइयों के लिए, जो लोग ओपीएस चाहते हैं हम ओपीएस लागू कर देंगे हरियाणा के अंदर।
जो पोर्टल जन विरोधी हुड्डा साहब भी कहते रहे हैं, परिवार पहचान पत्र और कई ऐसे पोर्टल हैं, क्या वो बंद किए जाएंगे?
देखिए, जो जो जन विरोधी पोर्टल है उनको तो बंद किया जाएगा, जो जनहितैषी पोर्टल है उनको शुरू किया जाएगा। जन जनहितैषी पोर्टल जैसे किसी को अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनाना है, किसी को अपनी कोई सुविधा लेनी है, वो तो रहेंगे, लेकिन जो पोर्टल जन विरोधी हैं, जिस तरह से आप प्रॉपर्टी आईडी लें, आप मेरी फसल मेरा ब्यौरा लें, और जिस तरीके से आप पीपीपी मोड पे परिवार पहचान पत्र बना रखे, ये तंग करने वाला जो काम है इसको बंद करेंगे और सुचारू रूप से लोगों को आसान तरीका देंगे कि जिससे उनका काम जो है सुचारू रूप से चले, लाइनें लगा के धक्के नहीं खाने पड़े।
राहुल और प्रियंका गांधी क्या हरियाणा के चुनावी जनसभाओं में देखे जा सकते हैं?
बिल्कुल, लगातार जो है उनके तो इलेक्शन से पहले ही अभी उनके प्रोग्राम बन रहे हैं और राहुल गांधी जी का भी, खड़गे जी का भी और सारे सीनियर नेता का, प्रियंका जी का भी, सभी के प्रोग्राम बन रहे हैं और सभी और भी एआईसीसी के कई नेता जो है हरियाणा के अंदर शिरकत करेंगे इस चुनाव में।
धन्यवाद Keval Dhingra जी। तो Keval Dhingra जी मीडिया एडवाइज़र रहे हैं भूपेंद्र सिंह हुड्डा के राज में। उन्होंने जो कुछ कहा हम अपने दर्शकों तक सीधा पहुंचा रहे हैं। कैमरामैन संजय सिंह के साथ चंद्रशेखर धरनी, पंजाब केसरी टीवी, चंडीगढ़।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।